तो फ्रेंट्स आज हमें आपर बात करने वाले हैं एक ऐसी बहुत ही important और easy trick की जो हमारी daily life में काफी use होती है क्योंकि कभी कबर क्या होता है कि हमारे pictures में कुछ ऐसे objects आते हैं जो हमें हटाने होते हैं तो इसलिए मान दीजिए अगर यह picture है या कोई भी आपके picture जिसमें से आपको कोई एक object हटाना है तो सबसे पहले तो हम Photoshop में वो image लेकर आएंगे जिसमें से हमें कुछ भी object या person हटाना है और उसके बाद हम layer में जाकर उसको control जैसे और अगर आप mac use करें तो command जैसे layer को duplicate करें आपने क्या करना है लेना है जिसका shortcut है एल और लेकर आपने अपनी image को select करना है वो भी उसको आसपास के बिल्कुल nearest area से आप easily इस तरह से इसको अप select कर सकते हैं select करने के बाद आपको edit में जाना है और fill का option पे click करना है उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर कुछ options आ रहे हैं by default यहाँ पर हो सकता है कुछ और option आ रहा हूँ पर आपको content aware पे जाके click करना है और उसके बाद कर देना है उसके बाद आप देखें कुछ वर्किंग हुई और यहां पर आपका वो जो भी ऑब्जेक्ट था यह परसंद था जा चुका है पर शायद आप देख रहे होंगे कि यह सेलेक्शन आ रही है और यहां पर थोड़ा सा यह अजीब सा आ रहा है इसकी दो वजाएं है एक तो यह वजा है कि हमें और यहां पर कुछ था और हटा है और दूसरा यह कि यहां पर पूरा इसने अगर आपको फिर भी लगे के लिए नहीं हुआ है तो आपको वापस उस एरिया को लासो टूल से ही सेलेक्ट करना है और उस एरिया को सेलेक्ट करके आपको फिर से वह के कर दिना है फिर आप देखेंगे कि वो जो इमेज है आपकी काफी हद तक और ठीक हो गई है अब ये एक रोड का ही पार्ट अपेर हो रहा है तो इस तरह से आप अन्वांटिट अब्जेक्ट्स को या पर्सन को अपनी फोटो से हटा सकते हैं I hope आपको ये वीडियो काफी यूसफुल लगी होगी और अगर कोई और आपकी फोटोशोप की क्वेरी है ये कोई फिट आप चाहते हैं कि हम आपके लिए उसको ट्राइ करें तो आप हमें कमेंट सेक्शन तुरू भेज सकते हैं Thank you